हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए सूजी के बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी रसगुल्ले जो आपको बहुत पसंद आएंगे। ये मुंह में रखते ही घुल जाते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं। अगर मेरे बताए तरीके से आप इसे बनाते हैं तो आपको इसे बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और ये बहुत ही कम समय में कम सामान से आसानी पर घर पर बनाया जा सकता है। तो चलिए बनाते हैं। कढ़ाई को हमने गर्म होने के लिए गैस पे रख दिया है और अब हम एक चम्मच ऑयल लेंगे। मैंने यहाँ पर ऑयल लिया है, आप चाहे तो घी या बटर कुछ भी ले सकते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक कप दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से चला देंगे। दूध को हमें हल्का गर्म होने का इंतज़ार करना होगा। तो दूध देखिए अब हल्का गर्म हो चुका है, इसे हम एक बार चला लेंगे और इसमें हम आधा कप सूजी डाल देंगे। हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा करके सूजी को डालते जाना है और इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है। गैस की फ्लेम को हमें बिल्कुल भी यहाँ पर हाई नहीं करना, बिल्कुल लो फ्लेम पे हम इसे बनाएंगे। इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि जो सूजी है वो दूध में बिल्कुल अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। आप देख सकते हैं जो सूजी है वो दूध को बिल्कुल अच्छे से पी चुकी है, ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, सूजी अच्छे से पक चुकी है। इसी तरह से हम इसे मिलाते चलेंगे। अब हम यहाँ पर गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अब चलिए हम चाशनी बनाने की तैयारी करते हैं। यहाँ पर हमने एक कप चीनी ली है और आधा कप हम इसमें पानी लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए यहाँ पर हमें एक कप चीनी और आधा कप पानी लेना है और इसे हमें लगातार चलाते रहना है ताकि जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें एक चुटकी इलायची का पाउडर डाल देंगे और सात से आठ केसर के धागे। इस चाशनी से हमारे जो रसगुल्ले बनेंगे वो बहुत ही टेस्टी बनेंगे और इसका स्वाद भी कई गुना बढ़ जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि चाशनी में एक अच्छा सा उबाल आ चुका है और कलर भी दिखने में कितना अच्छा आ रहा है। तो चाशनी यहाँ पे तैयार है, बिल्कुल ये चिपचिपी हो चुकी है। अब हमें यहाँ पर गैस को ऑफ कर देना है। तो जो हमारा मिक्सचर है वो हल्का बिल्कुल यहाँ पर गर्म है। अब इसे हमें हाथों से अच्छे से मसल लेना है। आप इसे जितना ज़्यादा अच्छे से मसलेंगे जो हमारे रसगुल्ले हैं वो उतने ही सॉफ्ट बनेंगे।
तो हमने इसे खूब अच्छे से मसल लिया है, तो हमारा डो जो है वो रेडी है। अब हमें हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लेके अच्छे से मिला लेना है और अब हम यहाँ पर इसकी मीडियम साइज़ की लोई बना लेंगे। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ बनाया है, आप इसे अपने अनुसार छोटा या बड़ा बना सकते हैं। हाथों से इसे हमें खूब अच्छे से मसल मसल कर इसकी एक चिकनी लोई बना लेनी है। इसमें कोई भी क्रैक्स नहीं होने चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि हमारी यहाँ पे लोई तैयार है, बिल्कुल चिकनी है। तो चलिए अब हम दूसरी लोई बना लेते हैं। इसे आप जितना ज़्यादा मसल कर बनाएंगे, हमारे जो रसगुल्ले बनेंगे वो बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे। तो इस डो से इसी तरह से हम सारे रसगुल्लों को तैयार कर लेंगे। तो रसगुल्ले तैयार हैं, अब चलिए हम इसे फ्राई करते हैं। यहाँ पर जो गैस की फ्लेम है बिल्कुल मीडियम है। अब हम इसमें एक एक करके suji ke rasgullon को डाल देंगे। आप इसमें तेल की कैपेसिटी के अनुसार ही इसे रखिएगा, बहुत सारे एक साथ मत डाल दीजिएगा वरना इसे आपको चलाने में प्रॉब्लम होगी। अब एक स्पून की सहायता से हम इसके ऊपर इस तरह से थोड़ा-थोड़ा तेल डालेंगे ताकि ये ऊपर नीचे अच्छे से सिक सके। अब हम इसे चला लेंगे। इसे हमें बिल्कुल हल्के हाथों से लगातार चलाते रहना है। आप देख सकते हैं इसका कलर जो है बिल्कुल लाइट ब्राउन हो चुका है। हमें रसगुल्लों को गोल्डन ब्राउन अच्छे से करना है। तो जो हमारे रसगुल्ले के कलर हैं देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, ये बिल्कुल अच्छे से यहाँ पर सिक चुके हैं। तो अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना अच्छा लग रहा है। इसी तरह से हम बाकी बचे हुए रसगुल्लों को भी अच्छे से यहाँ पर फ्राई कर लेंगे। तो रसगुल्ले हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। चाशनी बिल्कुल हल्की गर्म है और रसगुल्ले हमारे गर्म हैं। अब हम इसमें रसगुल्लों को चाशनी में डाल देंगे और एक चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाशनी बिल्कुल अच्छे से रसगुल्लों में एब्जॉर्ब हो जानी चाहिए। चाशनी जितनी अंदर इसके जाएगी रसगुल्ले उतने ही सॉफ्ट बनेंगे। आप देख सकते हैं हमारे जो रसगुल्ले हैं वो दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। तो अगर आज की ये रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो इसे आप घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं आपको यहाँ पर एक रसगुल्ला काट के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल सॉफ्ट है और ये कितनी आसानी से कट जा रहा है। चाशनी भी बिल्कुल अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो चुकी है।
इस रेसिपी को आप घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। इसे आप अपने घर पे ट्राई करें और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अगली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.